कानपूर बज़रिया थानाच शेत्र के बेकन गंज में सराफा व्यापारियों के साथ हुई टफे बाची में कानपूर पुलिस को मिली बड़ी सफलता कानपूर पुलिस ने महरास पुलिस की मदद से सोना लेकर भागे कारी करके एक साथी महेश विलास मस्के को महरास रिस्ते किया गिरफ्तार महेश मस्के को महरास के सांगली जिले के इसलाम पुर थानाच शेत्र से गिरफ्तार किया गया है कारीगर के साथी के पास थे भारी मात्रा में सोना, चान्दी, कैश, वान इस्तामान हुआ बरामन मुक्या रोपी स्टंपत लवेटे की तलाश में जुटी कानपूर पुलिस, मारास पुलिस के साथ दे रही दबिश पास दिस्टंबर को बजरिया थाना छेत्र के देकन गर्श थे, एक कारी गर्श ता रफ़ा व्यापारियों का लगभग बारा किलो सोना, एक करोन कैश, और चान्दी लेकर हुआ था फरा आठियाई नियूस 24 के लिए तौसीफ एहमद की रिपोर्ट देखिए थाना बजरिया पे एक मुकदमा हमारे पुलिस द्वारा पंजी करित किया था, 109 बटा 23, 420, 406 का जिसमें तीन लोग नामित थे, संपत्राव लवेटे और महेस मस्के और उनका एक साथी सूरज इन तीनों की गिरफतारी के लिए एक साइटी भी बनाई गए थी पूरी वेशना को करने के लिए और हमारी एक विस्तित टीम जो इनके ग्रह जनपत जो महराश्ना में सांगली में वहां पे काफी दिनों से लगतार कोशिश कर रहे थी इनको पकड़ने के लिए इसमें यहां पर न्याले के समख्ष पेश किया जाएगा और इसको जेल भेजके फिर इसके बाद अब लोग पुलिस कस्टेडी रिमांड लेंगे और गहनता से पूस्ताज करेंगे बाकि जो साथी उनकी गिरफतारी के प्यास जारी है और हमारी कोशिच यह कि सारे गिरफतार हो जतने स्यादा जादा ज़्यता कि स्सक्राइब गाली के जो हमारे पास जो मुकदमा लिखा गया उसमें काफी सब्सक्राइब हो लोग लोरी का एज बादड़ेंगे उस्ता क की प्स उस favoris को एम लिए इसमें लगए wipedMom me樣 लोना से लिकारा है और यहां थे यहां आप जो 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 जेलर्स थे उन से सोना लेते थे और महींचे के इनको ब्याज की रूप में वापस करते थे काफी दिनों से यह लोग इस काम को लखबग पैसे साल से यहां पर कर रहे थे जो अभी तक की पुस्तास में इनों नहीं है बताए कि कई लोगों को इनने ब्याज में पैसा भी वापस किया और कई लोगों को समान मी वापस किया जो समान को दिर्च पूरु झाल झाल